हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक जो है हमारे डिस्कशन के वो है International Affairs. तो पूरे हफ्ते के International Affairs के ऊपर जो Current Affairs आई है उन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो आज का पहला जो टॉपिक जो है, भारत वन्यजीव पर्यावासों के संरक्षण के लिए जो है क्षेत्रीय फोरम की सह अध्यक्षता करेगा और एशिया संरक्षित क्षेत्र के साथ भागीदारी भी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी भारत प्रकृति के संरक्षण के लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय संघ आईयूसीएन समर्थित तीन साल के लिए जो है वन्य जीवों के संरक्षण के लिए एक क्षेत्रीय मंच जो है एशिया संरक्षित क्षेत्र भागीदारी एपीएपी उसी की सह अध्यक्षता करने के लिए तैयार है। और इस कार्यकाल में जो है भारत अन्य जो एशियाई देशों को जो है उनके संरक्षित क्षेत्रों के प्रबंधन में सहायता भी करेगा। और भारत जो है दक्षिण कोरिया का स्थान लेगा, जो कि नवंबर 2020 तक तीन साल तक इस पद पर रहा है। और विशेष रूप से जो है एपीएपी की जो अध्यक्षता जो है आईयूसीएन एशिया द्वारा की गई थी, की गई है। और इसकी जो अभी सह अध्यक्षता जो है एपीएपी देश के सदस्य करते हैं। और बाघों, शेरों और तेंदुओं जैसे जंगली जानवरों की आबादी को जो है उनके आवास की सुरक्षा के माध्यम से सफलतापूर्वक यानी कि सक्सेसफुली जो है बढ़ाने के बाद भारत को यह अवसर मिला है। और ये जो एपीएपी जो है उसके बारे में कुछ थोड़ा सा है कि औपचारिक रूप से जो है 2014 में ऑस्ट्रेलिया में आईयूसीएन वर्ल्ड पार्क्स कांग्रेस में इसको लॉन्च किया गया था। और ये जो है ये एक ऐसा मंच है जो कि सरकारों और अन्य हितधारकों को संरक्षित क्षेत्रों यानी कि पीए के अधिक प्रभावी संबंधन सॉरी प्रबंधन के लिए जो है सहयोग करने में सक्षम बनाता है। और इसके जो मेंबर्स जो है सेवनटीन कंट्रीज है, उन सेवनटीन कंट्रीज में से इक्कीस है, ट्वेंटी वन है। और ये जो सेवनटीन जो मेंबर्स जो देश जो है मतलब जो कंट्रीज जो है वो है Thailand, Vietnam, Laos, Maldives, Malaysia, China, Korea गणराज्य, श्रीलंका, भारत, Cambodia, Myanmar, Pakistan, Bhutan, Mongolia, Nepal, Bangladesh और जापान। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, भारत ने जो है, इंडिया ने अभी नेपाल में भूकंप प्रभावित स्कूलों के पुनर्निर्माण के लिए जो है N P R thirty point six six crore जो रुपए जो है वो प्रदान किए हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी सिक्स जनवरी 2021 को 2015 के जो भूकंप के दौरान क्षतिग्रस्त जो हुए शैक्षिक संस्थानों के पुनर्निर्माण के लिए जो है भारत ने अभी नेपाल को 30.66 करोड़ नेपाली रुपए एनपीआर जो कि ये आईएनआर जो इंडियन रुपीस में जो है 19.21 करोड़ होगी, तो उसकी अनुदान सहायता उन्होंने प्रदान की है इंडिया ने अभी। और इस चेक को जो है भारतीय दूतावास में जो है मिशन के उप प्रमुख नेम्या खम्पा, जो कि नेपाल पुनर्निर्माण प्राधिकरण एनआरए के मुख्य कार्यकारी अधिकारी है, सीईओ है सुशील ग्यावली, उनको सौंप दिया है। और ये जो <clears throat> ये जो मतलब फंड जो है उसको सौंपने के साथ भारत ने शिक्षा क्षेत्र की पुनर्निर्माण परियोजनाओं के लिए भी जो है, इन प्रोजेक्ट्स के लिए भी जो है नेपाल को एनपीआर 81.98 करोड़ जो कि इंडियन रुपीस में 51.37 करोड़ की एक जो राशि जो है उसकी प्रतिपूर्ति की है। और एक अन्य अलग सी जो मीटिंग में जो है भारत ने नेपाल भारत मैत्री साझेदारी के तहत नेपाल को जो है एनपीआर 44.13 मिलियन जो कि इंडियन रुपीस में 2.76 करोड़ रुपीस जो है वो भी प्रदान किए हैं। और ये अभी जो कि पुनर्निर्माण का जो मतलब अभी रिकंस्ट्रक्शन का जो प्रोजेक्ट्स जो है वो भारत ने जो है नेपाल में शैक्षिक संस्थानों के पुनर्निर्माण परियोजनाओं की दिशा में 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान की है। और एनआरए द्वारा लगभग जो है 71 जो प्रोजेक्ट्स जो है वो शुरू भी की जा रही है। और अभी ये जो प्रोजेक्ट्स जो है नेपाल के गोरखा, नुवाकोट, रामेछाप, दोलखा, कवरे, धडिंग और सिंधुपाल चौक जिलों में स्थित है। इसमें जो है त्रिभुवन विश्वविद्यालय का जो केंद्रीय पुस्तकालय है वो भवन भी इसमें शामिल है। और अभी इस मीटिंग में जो है कुछ और भी मुद्दे पर चर्चा हुई है। तो दोनों ही पक्षों ने जो है आवास, स्वास्थ्य और सांस्कृतिक विरासत क्षेत्र में भारत पोषित पुनर्निर्माण जो प्रोजेक्ट्स जो है उनकी प्रगति पर चर्चा की है। फिर हाउसिंग जो क्षेत्र में जो है परियोजनाएँ पूरी हो चुकी है और शिक्षा, स्वास्थ्य और सांस्कृतिक विरासत क्षेत्र में लाभार्थियों और परियोजनाओं को सौंप दी गई है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, भारत ने जो है यूएनएससी की थ्री जो तीन जो महत्वपूर्ण समितियों को जो है उनका नेतृत्व किया है तो सॉरी करेगा तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन के लिए जो है भारत की स्थायी प्रतिनिधि टी एस त्रिमूर्ति, तिरुमूर्ति, उन्होंने अभी घोषणा की है कि भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि यूएनएससी की जो तीन जो महत्वपूर्ण समितियों जो है, समितियाँ जो है आतंकवाद विरोधी आतंकवाद निरोधी समिति 2022 के लिए, तालिबान प्रतिबंध समिति 1900 यानी कि 1988 की प्रतिबंध समिति और लीबिया प्रतिबंध समिति का जो है वो भी उनका भी नेतृत्व करेगा। और 4 जनवरी 2021 को भारत ने जो है दो साल 2021 से 2022 के लिए जो है यूएनएससी के गैर स्थायी सदस्य के रूप में अपना जो आठवां जो कार्यकाल जो है वो शुरू किया है। और मैक्सिको, केन्या, नॉर्वे और आयरलैंड भी जो है गैर स्थायी सदस्यों के रूप में भारत में शामिल हुए हैं। और अभी <clears throat> ये जो कमेटी जो है, समिति का मुख्य कार्य अपनी सीमाओं के भीतर और क्षेत्र में आतंकवादी कृत्यों को रोकना है। और भारत जो है 2022 में समिति की अध्यक्षता करेगा, जो भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के साथ मेल खाएगा, यानी कि सेवेंटी फिफ्थ जो एनिवर्सरी जो है इंडिपेंडेंस का भारत के आ, उसके साथ ये मेल खाएगा। और समिति का जो गठन जो है सितंबर 2001 में न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में नौ ग्यारह आतंकवादी हमले की प्रतिक्रिया के रूप में किया गया था। और भारत ने जो है अभी 2011-12 में अपने स्थायी कार्यकाल के दौरान इस समिति की अध्यक्षता भी की है। और 1988 की प्रतिबंध समिति के रूप में भी जाना जाता है, जो कि अफगानिस्तान के क्षेत्र में आतंकवादियों और उनके प्रायोजकों की उपस्थिति पर केंद्रित है ये तालिबान प्रतिबंध समिति। और लीबिया प्रतिबंध समिति जो है वो है लीबिया प्रतिबंध समिति, जिसे 1970 प्रतिबंध समिति भी कहा जाता है। यह समिति अभी प्रतिबंधों को लागू करने, लीबिया पर दो तरफा जो हथियारों को लागू करने, एसेट फ्रीज यात्रा प्रतिबंध और पेट्रोलियम के जो अवैध निर्यात पर जो है उपायों पर ध्यान केंद्रित करती है। और <clears throat> यूएनएससी में जो है भारत का जो है ये आठवां कार्यकाल है, जो कि भारत 2021-22 के कार्यकाल के लिए गैर स्थायी सदस्य के रूप में पंद्रह राष्ट्र यूएनएससी में शामिल हो गया। और ये जो है अगस्त 2021 में यूएनएससी के अध्यक्ष के रूप में काम करेगा और 2022 में जो है फिर से यूएनएससी परिषद की अध्यक्षता करेगा।
और यूएनएससी के पाँच जो स्थायी सदस्य है वो है चाइना, फ्रांस, रूस यानी कि रशिया, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए। और दस जो गैर स्थायी सदस्य है वो दो साल के लिए कार्यकाल के लिए महासभा द्वारा चुने जाते हैं और वो है भारत, नॉर्वे, केन्या, आयरलैंड और मैक्सिको। और अन्य जो पाँच गैर स्थायी सदस्यों में से जो है एस्टोनिया, नाइजर, सेंट विंसेंट और ग्रेनेडाइंस, ट्यूनिशिया और वियतनाम, ये इसमें शामिल होंगे। और अभी दस जो गैर स्थायी सदस्य जो है वो है अभी अफ्रीकी और एशियाई देशों के लिए पाँच सीटें हैं, पूर्वी यूरोपीय देशों के लिए एक, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन के लिए जो है दो है और पश्चिमी यूरोप और अन्य देशों के लिए जो है वो दो है। और कार्यकाल के दौरान जो है भारत की कुछ प्राथमिकताएँ हैं, यानी कि वो जो है अभी यूएनएससी कार्यकाल के लिए भारत की प्राथमिकताएँ आतंकवाद रोकथाम, शांति व्यवस्था, समुद्री सुरक्षा, सुधारित बहुपक्षवाद, प्रौद्योगिकी, महिलाएँ, युवा और विकासात्मक मुद्दे होंगे जो कि शांति निर्माण के संदर्भ में होंगे। और प्रतिबंध समिति जो है विशेष प्रतिबंधों पर यूएनएससी परिषद को जो है सिफारिशें लागू करना, निगरानी करना और प्रदान करना उनकी मुख्य भूमिका है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी यूएनएससी जो है, यूएनएससी 1945 में इसको स्थापित किया गया था और इसका जो ऑफिस जो है न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका में है। और सुरक्षा सुरक्षा परिषद के जो अध्यक्ष जो है जनवरी 2021 के लिए वो ट्यूनिशिया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। <clears throat> तो अभी आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के पूरे हफ्ते के Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए। So please keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. जय हिंद।